नहीं, मैं हैरान हूं जब ये चौधरी साहब, मेरा मतलब आंटी साहब, बंदूक लेके गक करने वाले को गोली मारने निकली थी तो रास्ते में हिलमन का नाम सुन के उसको क्यों नहीं गोली मारी?
सोचिए।
हालांकि हिलमन और हिकमत दोनों ही इसकी बहन के मुंडे हैं।
तो क्या नाचूं मैं?
ये कौन सी गैरत थी जो हिलमन का नाम सुन के ठंडी पै गई?
तो देखो भाई, वो स्त्री है और वो कुछ भी कर सकती है।
यानी बेटी की इज्जत कोई मायने नहीं रखती। ये मामला किसका है? गैरत का, इज्जत का, जिद का, क्या है?
पता नहीं।
इसका भाई हिकमत आके हिलमन को कहता है कि गुलमीना मेरा प्यार है। हिलमन कहता है दफा हो, तो अपने अब्बे के हाथों इस्तेमाल होने वाला हथियार है।
डर के आगे जीत है।
हिलमन अपने खबरी से पूछता है कि क्या ये गुलमीना से प्यार करता है, तो उसका खबरी कहता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता, अगर हुआ तो मेरी गर्दन काट देना। <laughs> दूसरी तरफ मरजान के आदमी से रिपोर्टर को भेज देते हैं, लेकिन ये जाती नहीं, ये गुलमीना के पास आ जाती है उसका इंटरव्यू लेने। गुलमीना कहते हैं ये हमारे घर का मामला है, हम खुद निपट लेंगे, इसलिए तुम
निकलो यहाँ से और आइंदा मत आना।
हाजी को पता चलता है तो वो लड़की को बुला के पूछता है कि जरगूना बेगम ने क्या कहा। शहजाद कहते हैं कि उन्होंने कहा कि ये हमारा अपना मामला है। हाजी मरजान कहता है उन्होंने ठीक कहा, ये हमारा अपना मामला है, तुम गक पे रिपोर्टिंग छोड़ दो। लड़की कहती है वो आपका अपना बेटा इसलिए आप कह रहे हैं। हाजी कहता है कि वो मेरा अपना बेटा होता तो मैं इसको अपने हाथों से मारता, वो मेरा सौतेला बेटा है। वैसे कैसी बात है, हिलमन को इसलिए नहीं मार सकता क्योंकि बीवी कहेगी कि सौतेला था तो मार दिया, और अपना बेटा होता तो उसको अपने हाथों से मारता, तब बीवी ने कुछ नहीं था कहना।
जरूरत ही नहीं है।
इधर सब्ज अली जिसको कोड़े पड़े थे उसका दोस्त उसको बताता है कि हिलमन नहीं हिकमत गुलमीना से प्यार करता है।
अब उसकी बेटी से इश्क करने जाता नहीं, तबलीग की दावत देने जाता है। पागल वागल हो क्या? क्या तुम्हें मालूम नहीं लड़का लड़की से छुप के मिलने क्यों जाता है? जाहिर बात है, हिकमत का चक्कर है उसके साथ।
तो इधर सब्ज अली हिकमत के पास आके बातों बातों में पता कर ही लेता है कि वाकई ये सच है। अगले दिन जरगूना के गुलाम मस्तान का बाप हकीम गुरबख्श फौत हो जाता है। गुलमीना कहती है मैं भी मस्तान चाचा के घर जाऊं अफसोस करने के लिए, तो उसकी माँ कहती है कि ये तुम्हारे बाप का कातिल है। फिर फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि मस्तान एक दिन अपनी मंगेतर को असदुल्ला के खेतों में लेके आए तो असदुल्ला ने देख लिया।
तेरा तो गेम बजाना पड़ेगा।
असदुल्ला कहता है कि अन्नी देव इधर आओ, तुम्हें पूरे गांव के सामने जलील करूं। मस्तान गुस्से में आके चाकू मार के कत्ल कर देता है। किस्सा खत्म। लाओ साहब, अजीब ही कोई पेंडा गुस्से में बंदा ही मार देते हैं, बंदे की कीमत ही कोई नहीं।
अरे भाई रुको।
फ्लैशबैक में यह भी दिखाया जाता है कि हाजी मरजान ने बहुत साल पहले हकीम गुरुबख्श से एक जहर लिया था कि मैंने इस जहर से कुत्ता मारना है, लेकिन हिलमन को लगता है कि उस जहर से इसने मेरा अब्बा मार के मेरी अम्मा से शादी की।
तकलीफ हुआ है बेचारे को।
और ये बात हिलमन अपने सौतेले बाप के सामने बैठ के करता है कि तुमने मेरे बाप को मरवाया हकीम गुरुबख्श की मदद से। हाजी मरजान कहता है ये झूठ है, लेकिन जो तूने मेरे सर पे खाक उठाई है उसका फैसला अब जिरगा में होगा। यस।
Don't care, don't care.
इधर सब्ज अली हिलमन के पास आता है और कहता है मुझे माफ करो, मैंने तुमसे शराब का झूठ बोला और मुझे अपना खबरी बना लो, मैं तुम्हें पूरे गांव की खबरें दूंगा। तो हिलमन कहता है कि जा फिर मेरे लिए खबरें लेके आ।
आहा, बहुत चंगा ना मैं।
इधर गुलमीना अपनी माँ को बताती है कि मैंने हिकमत को कत्ल कर दिया।
क्या करके आई हो? मार दिया मैंने अपनी मोहब्बत को।
माँ दौड़ती हुई भागती हुई जाके देखते तो पता चलता है असल में नहीं नकल में अन्नी दी।
<laughs> प्रैंक हो गया आपके साथ।
मेरे साथ औखे करवा दिए, हिकमत को नहीं हिकमत की मोहब्बत को कत्ल किया, चवल जई ना आए थे, इधर मस्तान की मंगेतर कहती है कि तुमने अपने मरते हुए बाप से वादा किया कि तुम मुझसे शादी कर लोगे।
अकल ही कोई नहीं।
मस्तान कहते हैं एक वादा मैंने जरगुना बेगम से भी किया, वो पूरा होगा तो ये होगा। मस्तान कहता है मैंने जिरगा में झूठ बोला कि उसने मेरे मजहब पे हाथ उठाया इसलिए मैंने उसको कत्ल किया, असल में मुझे तुम्हारी इज्जत का ख्याल था, अगर तुम्हारा नाम कहीं पे आ जाता तो तुम तो जलील हो जाती, इसलिए जाओ किसी और से शादी कर लो। मंगेतर कहते हैं पिछले 20 सालों से मेरा नाम छुपा के मेरी इज्जत की खातिर तुम गुलामी कर रहे हो और मैं किसी और से शादी कर लूं, इतनी कमीनी नहीं हूं मैं, हुआ है मैं तुमसे ही करूंगी।
शाबाश।
इधर चूंकि शहरजाद हाजी मरजान की घर ही रह रही होती है तो हाजी मरजान की बीवी पूछता है कि अपने बारे में भी कुछ बताओ। तो शहरजाद कहते हैं मुझे अपने माँ बाप का नहीं पता वो कहाँ रहते हैं, मैं बचपन से अपने चचा के साथ रहती थी और देखते देखते मैं बड़ी हो गई, फिर मेरे एक कजन को पता चल गया कि मैं बड़ी हो गई हूँ,
उसने मेरे साथ,
फिर मैंने उनको छोड़ दिया, अब हॉस्टल में रहती हूँ, खुद मुख्तार हूँ। इसके बाद ये हाजी मरजान को कहती है कि मैं 2 दिन के लिए ऑफिस जा रही हूँ, उनको बता दूं कि मैं कहाँ रह रही हूँ, किस हाल में हूँ। लेकिन जाने से पहले हिलमन के पास जाते तो पता चलता है हिलमन तो वही है जिसने मुझे रास्ता बताया था और मेरी तस्वीर खींच के कहा था कि स्टोरी में अपनी तस्वीर लाओ, फेमस हो जाओगी। इधर हिलमन दोबारा ऐसी बातें करता है, वो दोबारा इसके प्यार में पागल होना शुरू हो जाती है।
लगता है आपके प्यार में गिर गई भाई।
हाजी मरजान ने अपने चेले को बंदूक दे के भेजा था कि अगर हिलमन थोड़ी सी उस लड़की के साथ बदतमीजी करे तुमने गोली मार देनी है। हाजी बहुत तेज है, कभी पकीजा फुफो बन जाता है, कभी बगैरत बन जाता है, इसकी समझ नहीं आती।
भाई तुझे कोई नहीं समझ सकता।
लेकिन हिलमन लड़की को सर्दी लगने की वजह से चादर दे देता है, मौका नहीं मिलता गोली मारने का।
चीटिंग करता है तू, चीटिंग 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 करता है तू।
लड़की ऑफिस पहुंचते तो एक नया बॉस आ चुका होता है जो ठड़की प्लस बगैरत भी होता है। लड़की उसे भी और नौकरी को भी धक्का दे के चादर ओढ़ के आ जाती है। हिलमन जरगुना बेगम को बता देता है कि मेरे बाप को हाजी ने जहर दिया है। हिकमत अपने बाप को कहते हैं कि मैंने बहुत सब्र कर लिया, अब मैं चुप नहीं रहूंगा। <laughs> दोस्तों इसकी टेंशन ना लो, ये बस बातें ही करता है।
ये जनरेशन का ना यही प्रॉब्लम है।
दूसरी तरफ शहरजाद की बातों से पता चल रहा है कि उसको हिलमन से मोहब्बत हो रही है।
ओह यार, यार ये कितनी औसम है यार।
तो दोस्तों ये थी 9 एपिसोड तक की कहानी। अब 4-5 एपिसोड और गुजरेंगे तो चैप्टर 3 में आपको मजीद कहानी बताएंगे और अपनी बकवास राय भी बताएंगे, टेंशन नहीं लेनी। इस वीडियो को लाइक करना मत भूलें, अगर आप पहली दफा तशरीफ लाए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, keep smiling and खुदा हाफिज।